Bigg Boss तुझा आमच्यावर भरोसा नाही काय? बिग बॉस तुझा आमच्यावर भरोसा नाही काय? त्यागराजाला नंतर नंतर करतो जंतर मंतर मंतर, अबरा काडा अबरा, डब्बा गोल डब्बा गोल, बिग बॉस तुम्ही आमच्या अशी गोड बोल. बिग बॉस तुमचा आमच्यावर भरोसा नाही काय? बिग बॉस तुमचा आमच्यावर भरोसा नाही काय? नमस्कार, मैं हूं त्यागराज, marathi bigg boss का कॉन्टेस्टेंट, और आप मुझे देख रहे हैं पॉप बॉलीवुड पे।
Subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update from popbollywood.com.
Hi guys, मैं हूँ मोनिका और bigg boss marathi की हमेशा हाइप होती है। bigg boss marathi का नाम ही ऐसा है कि लोग इसमें सोचते हैं घर में क्या होने वाला है, वेल असली कौन है, नकली कौन है, क्या ट्रेजेडी आती है, क्या कंट्रोवर्सीज होती है, ये लोग हमेशा जानने के लिए उत्सुक रहते हैं। और आज हमारे साथ घर के एक ऐसे ही कंटेस्टेंट है त्यागराज जी, जो हमें बताने वाले हैं कि उनका एक्सपीरियंस कैसा रहा और वाइल्ड कार्ड एंट्री आने के बाद क्या चेंजेस उन्होंने देखा घर में हुए हैं क्या नहीं। सो चलिए हम उन्हीं से बात करते हैं। Let's welcome Tyagraj ji. Welcome to Pop Bollywood.
Thank you. और पॉप बॉलीवुड के सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार।
ओके, तो सर कैसी रही आपकी जर्नी?
जर्नी तो बहुत ही मज़ेदार थी। जितना भी सफ़र मेरा उस घर में था, एक अनोखा अनुभव था उसका, और इस तरह का जो एक्सपीरियंस है, अनुभव है, जो पैसे देकर भी नहीं मिल सकता है, उस तरह का अनुभव, वो घर, वो आलीशान घर, वहाँ का माहौल, वहाँ के सारे सदस्य, वहाँ के टास्क, सब एक अलग ही दुनिया है और मज़ा है।
अच्छा, तो वेल आपकी ज़्यादा लंबी जर्नी तो थी नहीं, बट छोटी सी जर्नी थी। आप वाइल्ड कार्ड एंट्री आए थे, तो आपको ऐसा क्या लगता है कि क्या आपका ऐसा कुछ रॉन्ग हो गया कि आपको इतने जल्दी घर से निकलना पड़ा?
रॉन्ग तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन वाइल्ड कार्ड एंट्री जाना ही एक रॉन्ग है जो पहले से सदस्य हैं उनके लिए। मेरे सामने भी उन्होंने ये बात की कि आप तो आए हो, लेकिन अभी इसके बाद हम किसी वाइल्ड कार्ड को आने नहीं देंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ से लगातार 40, 45, 50 जो कुछ दिन है रह रहे हैं हम लोग यहाँ पर। आप फ्रेश माइंड से बाहर से आते हो, अच्छा अच्छा खाना खा के, आइसक्रीम खा के, मूवीज़ देख के, मोबाइल देख के, सब कुछ, और हम लोग यहाँ पे सड़ रहे 40 दिनों से, तो हमारा अधिकार ज़्यादा है विनिंग पे और आप लोगों का नहीं है। तो अगर और कोई वाइल्ड कार्ड आता है तो हम उसको दरवाजे से उठाकर फेंक देंगे। तो ये उनका माइंडसेट है, तो वैसा उन्होंने किया।
अच्छा, तो आपको लगता है कि ये जो आपको इतने जल्दी एलिमिनेट हो चुके हैं कि क्या ये उनकी वजह से मिली भगत थी, डिसीजन था कि आप लेट आए हो तो इसलिए आपको पहले निकालना है?
बिल्कुल। और उनको इस बात का भी गुस्सा था कि मुझे बहुत अच्छी एंट्री मिली वहाँ पर, जो मैंने कर्ज का गाना ओम शांति ओम वो परफॉर्म करते करते मेरी एंट्री हुई। उसके बाद में मेरे 2-3 परफॉर्मेंसेस वहाँ पर हुए रैप के और रॉक वगैरह वगैरह, जिसकी महेश जी ने भी तारीफ़ की और एक टैग दे दिया मुझे एक टीनेजर का, और उन्होंने भी मेरी तरह ड्रेसअप होने की कोशिश की एक सैटरडे की। उन्होंने ये बोला कि त्यागराज नए नए कपड़े पहनता है तो मैं भी ट्राई कर रहा हूँ, मेरी भी उम्र 15 साल कम लग रही है अभी। तो ये कॉम्प्लीमेंट था उनकी तरफ से। त्यागराज के बजाय स्वैगराज का नाम उन्होंने दे दिया था। तो इस वजह से जो पुराने सदस्य थे वो पहले ही गुस्से में थे। उन्होंने ये बात मतलब बोल के भी बताई महेश जी के कि त्यागराज को क्यों इतना इम्पोर्टेंस दिया जा रहा है और उनको क्यों इतनी अच्छी एंट्री दे दी जो हमको पिछले 40 दिनों में नहीं मिली, कि वो कुछ छाप ही नहीं हमारी पड़ रही है, लेकिन इसके तो आते ही हो गया। तो उनको तो गुस्सा था ही, वो निकल गया।
अच्छा, तो वेल आप हमने देखा कि जहाँ पे आप कैप्टन बनने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे थे, आप लोगों से बोल भी रहे थे कि एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड कि आप मुझे कैप्टन बनाओगे तो मैं आपकी टीम में जाऊंगा। तो आपको ऐसा क्या लगता है कि कौन घर का ऐसे मास्टरमाइंड है जिसकी वजह से आप कैप्टन नहीं बन पाए?
दो लोग हैं उसमें, एक तो मेघा है और दूसरा आस्ताद है। और शायद उनको ये लग रहा था, मतलब ये मुझे महसूस हुआ खास करके आस्ताद और दूसरे लोगों के, कि हम अब तक कैप्टन नहीं बने, लेकिन ये आते ही दूसरे वीक में कैप्टनशिप के लिए खड़ा हो गया, मतलब उसको वो कैप्टनशिप का नॉमिनेशन मिल गया। तो ये थोड़ा फास्ट जा रहा है, तो इसको अभी रोकना चाहिए और बाहर फेंकना चाहिए। तो ये सब मिली भगत करके उन्होंने किया और उनकी तरफ से ठीक है, मतलब ये गेम है।
अच्छा, तो वेल आपने पहले देखा रहेगा राजेश और रेशम के किस्से बाहर जब आप लेट गए तो कितने ज़्यादा लाइक ऑन कैमरा पर उनकी केमिस्ट्री जैसी दिख रही थी, तो आपने घर में जाके कुछ चेंजेस नोटिस किया था
किस बारे में?
राजेश और रेशम की जो रिलेशनशिप को लेकर?
जब मैं गया तब राजेश ऑलरेडी एलिमिनेट हो चुके थे, तो
लेकिन घर में किसी को बात करते हो उनके बारे में ऐसा कुछ देखा?
नहीं, क्योंकि वो किस्सा उधर ही ख़त्म हो गया था। और बिग बॉस की मराठी की या फिर किसी भी लैंग्वेज की सबसे बड़ी बात यह है कि जो भी एलिमिनेट हो जाता है उसके बाद निकलती नहीं फिर से, क्योंकि लोगों को आगे खेलना होता है, आगे बढ़ना होता है, तो आगे की सोचते रणनीति, वो पीछे मुड़ के नहीं देखते।
अच्छा, तो घर में आपको क्या लगता है कि घर में आपने मास्टरमाइंड तो बता दिया उस्ताद, लेकिन विलन कौन लगता है घर का?
विलन एज सच तो नहीं, लेकिन हर एक में एक विलन छुपा हुआ है घर में, हर किसी एक में वो विलन की एक छटा है घर में, और वो ठीक ही है, मतलब गेम के हिसाब से शायद उसकी ज़रूरत पड़ती होगी।
अच्छा, तो क्या सोच के आपने रेशम का ग्रुप ज्वाइन किया?
क्या सोच के सोचा मैंने कुछ नहीं था। मैंने जब भी मैं गया तो मैंने हर एक की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया था। किसी ने उसका स्वीकार किया, किसी ने अस्वीकार किया, किसी ने पीठ में खंजर भोंक दिया, सब हो गया। तो तब मैं ये जानने लगा थोड़ा कि कौन, अगर मैं दोस्ती करना चाहता हूँ तो सामने से कौन करना चाहता है। तो उस हिसाब से मुझे रेशम और उसकी जो टीम है उनकी तरफ से मुझे लगा कि शायद दोस्ताना बढ़ सकता है। मेघा और वो जो उनका दूसरा ग्रुप है वो थोड़े से अनअप्रोचेबल, अनरीचेबल, क्योंकि वो दिन भर लड़कियों के बेडरूम में बैठी रहती है और वहाँ पे उनकी सारी कूटनीति पकती रहती है। तो वहाँ जाके बैठना और उनके साथ ज्वाइन करना थोड़ा सा ऑकवर्ड लगा मुझे, इसलिए नहीं हो पाया।
लेकिन जहाँ तक रेशम के ग्रुप की बात है तो बाहर उनको काफ़ी नेगेटिव कमेंट्स आ रहे हैं, लोग उनके ग्रुप को पसंद नहीं कर रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि ये जो है ये पूरे फेक लोग हैं, और जहाँ पे सई और मेघा की ग्रुप की बात आ रही है लोग उनको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसके ऊपर आपको क्या कहना है कि क्यों ऐसा हो रहा है?
मतलब जो दिख रहा है सामने उसी पर जनता विश्वास करेगी और शायद यही हो रहा है। लेकिन सबसे ज़्यादा कूटनीति और कपटनीति मेघा और सई की है। अभी और भी मतलब खेल बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, आगे आगे देखिए होता है क्या।
तो आपको अगर घर में वापस जाने का मौका मिला दूसरा, if in case, तो आप अभी कौन से चेंजेस आप लेके जाओगे, क्या स्ट्रेटेजी होगी?
अगर मुझे दोबारा अंदर जाने का मौका मिला तो पहली बात तो यह है कि मैं किसी पे भरोसा नहीं करूँगा, जो मैंने गलती की और हर एक से दोस्ती करने की कोशिश की। और दूसरी बात, मैं कोई स्टेटमेंट भी नहीं करूँगा, क्योंकि अगर कोई वहाँ पे स्टेटमेंट आप करते हो तो उसका वो लोग समझते कि ये चुगली कर रहा है। दरअसल वो तो एक स्टेटमेंट होता है कि जिस तरह से शक्कर मीठी होती है, ये एक स्टेटमेंट है जिसमें मतलब स्टेटमेंट है, प्रून है, या फिर अफ्रीका के लोग काले होते हैं, ये स्टेटमेंट है। तो उसी तरह आस्ताद रेडा आहे असं उषाताई म्हणल्या होत्या, हे स्टेटमेंट है, ही चुगली नहीं है। तो आस्ताद वो त्यागराज तुमको रेडा कह रहा है, मतलब सांड, तो मैं नहीं कह रहा हूँ, ये चुगली नहीं है, ये किसी दूसरे ने कहा है, मैं दोहरा रहा हूँ उसको। तो ये गलतफहमी जो फैलाई जाती है वहाँ पे जानबूझ के एज अ गेम, तो वो मैं थोड़ा सा अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करूँगा अगर दोबारा मौका मिलता है तो।
ओके, और वेल घर में आपको क्या लगता है टॉप 5 कंटेस्टेंट कौन हो सकता है?
Bigg Boss Marathi unpredictable game है, तो मतलब ये सीना ठोक के तो मैंने नहीं कह सकता हूँ, लेकिन फिर मेरा जो अनुमान है वो है कि मेघा, सई, रेशम लड़कियां ज़्यादा होगी क्योंकि उनको ज़्यादा वो समझ में आता है गेम, और अगर लड़कों में अगर कोई होगा तो आस्ताद हो सकता है।
अच्छा, तो पुष्कर और अस्ताद का आपको क्या लगता है, ये लोग फेक है, ये लोग जस्ट गेम के थ्रू जा रहे हैं, गो विद the flow है या क्या?
फेक तो मतलब हर कोई है, क्योंकि वहाँ पे आपको रणनीति करनी पड़ती है, थोड़ा सच थोड़ा झूठ, थोड़ा अच्छा थोड़ा बुरा, तो हर तरह का मिश्रण होता है वहाँ पर व्यक्तित्व का।
अच्छा, टॉप 3 कंटेस्टेंट किसको देखते हो आप?
वही लड़कियाँ ही होगी मेरे हिसाब से, मेरे अंदाजे से। मेघा सही, और अगर ठीक तरह से खेलती तो रेशम,
और आपके हिसाब से विनर कौन हो सकता है, क्योंकि आप उनके साथ रह के आए हो?
वही मेघा या फिर सही।
आपको ऐसा नहीं लगता कि आपको उनका ग्रुप ज्वाइन कर लेना चाहिए था?
हाँ नहीं, जैसा कि मैंने पहले कहा कि वो अनअप्रोचेबल थी और उनका जो एक ग्रुप बन चुका है। दूसरी बात कि वो बहुत ही डोमिनेंट नेचर की लड़कियां हैं, मतलब वो कहती है और बाकी उनकी टीम सुनती है। वो रणनीति तैयार करती है और बाकी उसका अमल करते हैं। तो इस तरह से उनके साथ रहना शायद मेरे व्यक्तित्व को मंजूर नहीं था, तो इसलिए नहीं हो पाया। और दूसरी बात, उनसे ज़्यादा घुलना मिलना नहीं हुआ इसलिए।
अच्छा, तो जाने से पहले एक रैप कर दीजिए,
ज़रूर, कौन सा वाला कर लूँ?
जो भी आपका फेवरेट।
<laughs> बरोबर, हाँ ठीक है। जो बिग बॉस में मैंने रैप लिखा था, लंबा था, 7-8 अंतरे थे उसमें, उसमें से थोड़ा। <clears throat> Big boss तुझा आमच्यावर भरोसा नाही काय, बिग बॉस तुझा आमच्यावर भरोसा नाही काय, त्यागराजाला नंतर नंतर करतो जंतर मंतर मंतर, अबरा काडा अबरा डब्बा गोल डब्बा गोल, बिग बॉस तुम्ही आमच्याशी गोड बोल, बिग बॉस तुमचा आमच्यावर भरोसा नाही काय, बिग बॉस तुमचा आमच्यावर भरोसा नाही काय।